कि अच्छी सेहत और धनलाब के लिए मकर राशी वालों को कितने मुखी रुद्राक्ष किस तरह यानी किस विधी सिधारन करना चाहिए आए जानते हैं मकर राचिवालों को देखो साथ मुखी, नौ मुखी, दस मुखी या फिर तेरे मुखी रुद्राक्ष धारन करना चाहिए मकर राचिवालों को ये सभी रुद्राक्ष धारन करने से सनी क्रिपा मिलती है सेहत, धन, यस, संपत्ति की प्राप्ति होती है घी, सहत और सक्कर से सिवलिंग का अविसे करने से सब प्रकार की मौनो कामना पूरी होती है जव तप करई कुमारी तुम्हारी भावि हु मेट सकें ते पूरारी भगवान सिव क्या ऐसा है दुनिया में जिसे एक छण में संपन्न न कर सके इसलिए पूजा वसान समय दसवक्तर गीतम यह संभु पूजन परम पठती प्रदोसे तस से इस्थिरा रथकजें द्रतुरंग युकता लक्ष्मी सदय उसमुखी प्रददात संभो हर हर महादेव अगर आप भगवान भोले नाथ के रुद्राक्ष को भगवान भोले नाथ का ही स्वरूप मान करके धार्ण करेंगे तो निह संदेह आपकी मनो कामना पूरी होगी जै मादिन देवासनी